SQL के इस सीरीज़ में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपने SQL लैंग्वेज सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आ रहा होगा, जिसमें उर्दू और हिंदी आसान ज़ुबान में with lot of easy examples के चावल की मिसालों से लेके दुकानदार की मिसालों से लेके Database को हमने एनालॉजी के साथ उसको हल किया है। तो आप देख सकते हैं वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इसमें हम देखेंगे इस वीडियो में कि सॉफ्टवेयर कौन कौन से ज़रूरी है और MySQL क्या चीज़ है और इसको किस तरीके से इंस्टॉल करना है। सबसे पहले जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने हैं वो ये हैं कुछ। ये सॉफ्टवेयर पहला है MySQL workbench, दूसरा है MySQL Shell और तीसरा है MySQL server. ये सेम तीनों एक ही वेबसाइट जिसका नाम है MySQL, वहाँ पे जाके हम डाउनलोड भी करेंगे और इंस्टॉल भी करेंगे। और ये क्या करते हैं, ये हमें हेल्प करेंगे SQL क्यूरीज को एग्जीक्यूट करने में। किस लिए? बड़े बड़े databases से हमें डाटा निकालने के लिए, डाटा ऐड करने के लिए, डाटा रिट्रीव करने के लिए और update करने के लिए। ठीक है, this will also help us to deal with the data. कैसे विजुलाइज भी कर सकते हैं हम डेटा को कि डेटा कैसा है, किस तरीके से है। पाँच मिलियन रोज़ हैं और आपकी मर्ज़ी की दस रोज़ उसमें से आपने निकालने तो निकाल के आप देख सकते हैं कि क्या जो हमने मांगी थी वही है। ठीक है, तो आप उस डेटा को स्टोर कर सकते हैं अपने पास सी एस वी फाइल में, एक्स एल एस फाइल में, जेसॉन फाइल में और बड़ी और फाइल्स के अंदर। फिर डाटा को रिट्रीव करने के बाद आप अपनी मर्ज़ी से उसे मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, update भी कर सकते हैं। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बगैर इसको इंस्टॉल करते हैं। तैयार हो? ज़रा बताओ कमेंट सेक्शन में तैयार हो। और SQL आप क्यों सीख रहे हैं Codanics से, ये ज़रा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। इससे ज़रा मोटिवेशन होती है ना, आपका इंटरेक्शन पता चलता है। चलें स्टार्ट करते हैं जनाब। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे वो है MySQL को इंस्टॉल कैसे करना है। ये वीडियो बड़ी तहम्मुल के साथ देखिएगा क्योंकि इसके ऊपर सारी SQL की सीरीज़ जो है वो डिपेंड करती है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, बड़े ध्यान से देखना है। ठीक है, सबसे पहले जाएं MySQL की वेबसाइट पे। लिखने के बाद यहाँ पे MySQL पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप इसको मैं डिक्लाइन कर देता होता हूँ अक्सर, तो ये दोबारा से पूछता है क्या करना है क्या नहीं कुकीज़ को। फिर डाउनलोड पे क्लिक करें। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद अगर आप विंडो यूज़ कर रहे हैं तो आपने सिंपली यहाँ पे MySQL community G P L downloads पे क्लिक करना है और यहाँ पे MySQL installer for Windows पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो इससे आपको क्या होगा, इस तरीके से MySQL installer जो है वो आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, Windows X thirty two bit जो है M S I installer four forty eight M B का, ये आपने इंस्टॉल करना है। चाहे जाए आपकी जो विंडो है वो थर्टी टू बिट की है या सिक्सटी फोर बिट की है, it will work for both of those Windows. Download पे क्लिक कर लें और यहाँ पे कह दें नो थैंक्स, कोई ज़रूरत नहीं है हमें, और ये ऐसे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ऑन दी अदर हैंड अगर आप मैकबुक पे हैं या लिनक्स के ऊपर हैं, पहले मैकबुक वालों को बता दूं कि आपने तीन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने हैं।
जो विंडो वाले हैं वो वेट करें जब तक डाउनलोडिंग हो जाते हैं। मैकबुक के लिए आपने करना है MySQL Shell, ठीक है, MySQL workbench और MySQL community server. तो कम्युनिटी सर्वर पे जाके आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है मैक OS, और आप फिर यहाँ से अगर आपका ARM है, मतलब ये कि सिलिकॉन जो M1 या M2 chip है, तो आप ये वाला इंस्टॉल कर लेंगे, otherwise you will go with X जो इंटेल सीरीज़ के हैं, ठीक है, इनको इंस्टॉल कर लेंगे आप यहाँ से। और ये यहाँ पे भी आप OS पे क्लिक करने के बाद आप इस तरीके से ये वाला इंस्टॉल कर लेंगे, और फिर यहाँ पे OS पे क्लिक करने के बाद आप ऐसे इंस्टॉल कर लेंगे। और लिनक्स वाले क्या करेंगे, वो भी इसी तरह यूबंटू या जो भी आपकी लिनक्स वाली है विंडोज़, वो ही इस तरीके से आप सिलेक्ट करते जाएंगे, ठीक है, ये इस तरीके से। विंडो के लिए थोड़ा सा आसान है, तो हमने जो डाउनलोड किया है यहाँ पे, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, आपके पास डाउनलोड्स फोल्डर में आ गया होगा, तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। क्लिक करने के बाद ये थोड़ी देर लेगा ओपन होने में। You know that कि सिस्टम जो है वो इसको चलाने के लिए ज़्यादा रैम और बाकी चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। बेसिकली मैं इसको यहाँ से इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ तो ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गई है। अब आपने यहाँ पे बड़े तहम्मुल के साथ इस वीडियो को देखना है, क्योंकि अगर आपकी ये इंस्टॉलेशन सही नहीं होती तो आपको पूरी SQL की सीरीज़ समझ नहीं आनी, और होपफुली जो एरर आपको आ सकते हैं वो मैं इसी वीडियो के अंदर ही आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये MySQL installer आ गया। यहाँ पे आपने ना तो डेवलपर पे क्लिक करना है, ना सर्वर पे, ना क्लाइंट ओनली, ना फुल पे, कस्टम पे क्लिक करना है लास्ट वाले पे, फिर नेक्स्ट कर देना है। Then आपने ये प्लस बटन से इसे ओपन कर लेना है चीज़ों को, और यहाँ से MySQL server यानी कि MySQL server के अंदर जो एक फ़ाइल है उसको यहाँ पे ऐड कर देना है। तो क्या होगा, ये सारी इसकी अवेलेबल प्रोडक्ट्स हैं, आपने जो इंस्टॉल करनी है वो यहाँ राइट साइड पे कर लेनी। तो हमें तीन एप्लीकेशंस चाहिए। सबसे पहले हमें चाहिए था Microsoft, sorry MySQL server, दूसरा MySQL workbench और तीसरा MySQL Shell. ये तीन हमें सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन चाहिए। इसके बाद हमने नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद एग्जीक्यूट कर देना है। एग्जीक्यूट करने के बाद ये अब एग्जीक्यूट हो रही हैं और यहाँ पे ये थोड़ा सा टाइम लेगी। और अगर आपने Microsoft Visual C plus plus ये वाला इंस्टॉल नहीं किया हुआ तो इसे भी साथ में इंस्टॉल करेगा, तो आपने I agree पे क्लिक करके इंस्टॉल कर देना है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसे क्लोज कर देना है और मीन वाइल आपकी इंस्टॉलेशन पीछे से भी डन हो जाएगी। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर है? अगर नहीं क्लियर तो वीडियो को पॉज करें, बैकवर्ड या फॉरवर्ड इसको लेके जा सकते हैं, जिसे हम रिवर्स बोलते हैं, मैं बैकवर्ड बोल रहा हूँ।
नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पे आपने देखा है कि ये तीनों चीज़ें आपके पास इंस्टॉल हो रही हैं, रेडी टू इंस्टॉल, आपने एग्जीक्यूट कर देना है तो ये बारी बारी एग्जीक्यूट होंगी। ये आपके सिस्टम की स्पीड पे डिपेंड करता है कि ये कितनी मेमोरी ले रही हैं और कितनी जल्दी ये इंस्टॉल हो रही हैं चीज़ें। बड़े तहम्मुल के साथ इसे देखें, क्योंकि अगर आपने छोटी सी भी मिस्टेक की then you can not actually learn S Q L, ठीक है। और ये इंस्टॉलेशन इसकी हो रही है। यहाँ पे वर्क बेंच की फ़ाइल थोड़ी सी बड़ी होती है, सर्वर एक छोटी सी फ़ाइल होती है, जैसे हमने मिनी कोंडा किया था इंस्टॉल, और जिसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आ रहा होगा, तो उस तरीके से ये भी एक सर्वर सिस्टम है आपके पास, ये इस तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा। I will show you कि ये किस तरह, किस तरीके से हमने यूज़ करना है, इस पर पूरी की पूरी सीरीज़ है, और जिसका लिंक जो है प्लेलिस्ट का आपके कमेंट सेक्शन के अंदर या आपकी डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको रिसीव हुआ होगा। तो यहाँ से एसक्यूएल आपका कंप्लीट हो रहा है। अब शेल इसका इंस्टॉल होगा, इसको थोड़ी स्पीड लग जाएगी और इस तरीके से ये इंस्टॉल होती जाएंगी चीज़ें। जैसे ये इंस्टॉल होती है, मीन वाइल आपको एक चीज़ बता दूँ, एसक्यूएल इसको सीक्वल भी बोलते हैं, एसक्यूएल भी बोलते हैं और इसको सीक्वल भी बोलते हैं, ठीक है। सिंपल, ये पहले सीक्वल कहलाई जाती थी, S E Q E L, लेकिन बाद में इसे एसक्यूएल बोलने लग गए, लेकिन वो पुराना नाम इसका चलता रहा। और MySQL एक database सर्विस है, ठीक है। तो हम इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मोर देन सिक्सटी परसेंट लोग इसे ही यूज़ करते हैं और डेटा साइंटिस्ट बेसिकली इसी के अंदर ही अपने डेटाबेसेस बनाते हैं और इस सॉफ्टवेयर को ज़्यादा यूटिलाइज़ करते हैं। अब MySQL सर्वर का क्या फंक्शन है कि ये हमें कमांड लाइन टूल देता है, ठीक है। एसक्यूएल वर्कबेंच का क्या मकसद है, ये हमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस देता है कि जो जो database हमारा बना हुआ है, अगर हम कमांड लाइन में नहीं उसे देखना चाहते तो हम MySQL workbench पे उसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं और वहाँ पे देख सकते हैं। शेल क्या होता है, ये बेसिकली कमांड लाइन टूल की तरह ही काम करता है, जिसको हम चला के देखेंगे भी, ठीक है, अपनी सीरीज़ के अंदर। तो जैसे ही ये वाली इंस्टॉलेशन यहाँ पे कंप्लीट होती है, एग्जीक्यूट हो जाती है, आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे MySQL server eight point zero point three zero आ रहा है। रेडी टू कंफर्म करके इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पे अब थोड़े सा डिस्प्ले सेटिंग में जाके अपना जो डिस्प्ले है उसे थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको आसानी हो। तो इस तरीके से आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी। अब यहाँ पे आप देखेंगे डेवलपमेंट कंप्यूटर, ठीक है, इसी पे रहने देना है आपने। थ्री थ्री ज़ीरो सिक्स इसकी पोर्ट नंबर, इसी कहीं किसी चीज़ को नहीं आपने छेड़ना। नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद उसने बोला use strong password encryption for authentication recommended, ठीक है, आपने कहना ठीक है नेक्स्ट। और यहाँ पे आपने जो आपका यूज़र नेम है वो ऑलरेडी रूट सेट हो गया है। आपने यहाँ पे एक पासवर्ड सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे पासवर्ड लगाता हूँ, पासवर्ड लगाने के बाद उसको रिपीट कर दिया, वो कहता है मीडियम स्ट्रेंथ का है, मैंने कहा चलो ठीक है। अगर आपने यहाँ पे यूज़र सेट करना है और कोई तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, but for now please leave it blank. Next पे क्लिक करें। अब यहाँ पे आपके पास सर्वर नेम आ रहा है, आपने सारा कुछ ऐसे ही रहने देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देना है। तो इस, इस तरीके से ये आपका यूज़र नेम, पासवर्ड वगैरह हर एक चीज़ यहाँ पे सेट हो जाएगी, ठीक है। क्यों कर रहे हैं हम ये सब कुछ आपको मैं आने वाली वीडियोस में ज़रूर बताने वाला हूँ। इसको हमने फिर फिनिश कर देना है। फिनिश करने के बाद यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट, इसे नेक्स्ट कर देना है और यहाँ से आपने इसे फिनिश कर देना है और ये दोनों चीज़ें आपकी चल जाएंगी, ठीक है। तो ये देखें, ये आपके पास Shell चल गया और ये माइक्रोसॉफ्ट वर्कबेंच आपके पास यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये आपका Shell चल गया। अब आपने अगला काम क्या करना है, बहुत इंपॉर्टेंट काम है। यहाँ पे आपने इनको क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने के बाद आपने जाना है सी ड्राइव के अंदर। सी ड्राइव में जाने के बाद प्रोग्राम फाइल्स, प्रोग्राम फाइल्स में जाने के बाद आपने MySQL, MySQL server के अंदर, बिन के अंदर ये वाला पाथ कॉपी करना है, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे जाना है, आपने स्टार्ट पे जाना है और environment, edit this system environment में जाना है, ठीक है। एडिट दिस सिस्टम एनवायरनमेंट, इसमें जाने के बाद आपने यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स को सेट करना है। वो कैसे करेंगे आप, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपके पास पाथ आ रहा होगा, ठीक है। आपने यहाँ पे सिस्टम वेरिएबल्स में जाके पाथ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इसे एडिट करना है। एडिट करने के बाद यहाँ से न्यू पाथ पेस्ट कर देना है। न्यू क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ओके ओके ओके, और ये ओके हो गया। इससे क्या हुआ कि आपका जो एनवायरनमेंट वेरिएबल है उसके अंदर आपके पास MySQL install होने के बाद वहाँ पे सेट हो गया। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि हमारा MySQL आया कि नहीं आया। तो यहाँ पे लिखते हैं MySQL dash dash, MySQL के बाद स्पेस डालें, फिर डैश डैश वर्जन लिखें। तो ये आपको बता रहा है कि आपका MySQL जो है वो इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। 8.0.3 फॉर विंडोज 64, ये सारा कुछ यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब अगर आपने चलाना है तो यहाँ पे लिखेंगे MySQL। इसको लिखने से क्या होगा, आपका SQL नहीं चलेगा, ठीक है। फिर आपने क्या लिखना है, MySQL माइनस यू, ठीक है। यूज़र नेम कौन सा है, क्योंकि ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है MySQL, इस वजह से नहीं चला, इस वजह से आपने यूज़र नेम देना है यहाँ पे रूट और माइनस करके पी कर देना है, ठीक है। MySQL space minus U space root space minus P, minus या हाइफन भी बोलते हैं उसे। अब यहाँ पे आपने पासवर्ड लिखना है जो आपने वहाँ पे सेट किया था, इस वजह से उसे लिख के भूलिएगा नहीं।
मैं लिखता हूँ, एंटर करता हूँ तो ये देखें मेरे पास MySQL इसकी सारी इन्फॉर्मेशन और Oracle रजिस्टर्ड सारा कुछ यहाँ पे चल गया है। अब इसको चलाने के लिए मैं सिंपल सी कमांड लगाता हूँ शो डेटा बेसिस, तो यहाँ पे ये database शो हो गए, इसका मतलब हमारे पास ये चल रहा है, ठीक है। शो डेटाबेसिस के बाद मैंने ये कॉलन लगाया तो ये हमारे पास यहाँ पे रन हो रहा है, ठीक हो गया। तो यहाँ से हमें अंदाज़ा हो गया कि हमारा MySQL जो है वो रन कर रहा है। तो बेसिक बहुत सारी कमांड्स जो हैं वो हम यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है, एसक्यूएल कमांड्स, ठीक है। तो यहाँ पे डब्ल्यू थ्री स्कूल में जाएँ तो आपको ये बहुत सारी यहाँ पे बेसिक कमांड्स जो हैं वो मिल जाएंगी, ठीक है। एसक्यूएल चीट शीट भी यहाँ पे लिख सकते हैं, तो ये यहाँ से चीट शीट आप डाउनलोड भी कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में भी और पीएनजी फॉर्मेट में भी, ठीक है। तो ये देखें यहाँ पे सिलेक्ट की आ रही है query, databases की query आ रही है, ऑपरेटर्स की query आ रही है, ये सारा कुछ हम यूज़ करने वाले हैं और इनको समझने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप क्विट लिखेंगे तो ये आप MySQL server से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि MySQL हमारे पास आ गया था। अब MySQL workbench को देखते हैं, ये हमारे पास इस तरीके से MySQL workbench आ जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर आपने फिर से पासवर्ड लगाना है जो आपने वहाँ पे रखा था, ठीक है। Save password in the wallet कर लेना है, तो मैंने वॉल्ट के अंदर कर लिया, वॉलेट या वॉल्ट जो भी बोलना है आपने बोले, डजेंट मैटर। तो यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास सारे सर्वर स्टेटस वगैरह और सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो रही हैं, ठीक है। तो ये बेस है, बेस के अंदर जो भी आप query लिखेंगे वो यहाँ पे आ जाएंगी। मतलब मैं यहाँ पे लिखता हूँ शो डेटा बेसिस और यहाँ से इसे रन करता हूँ तो ये हमारे पास databases आ रहे हैं, जो जो हमारे पास databases हैं। लेकिन इसको देखने के लिए और इसको सीखने के लिए जुड़े रहें और ये प्लेलिस्ट का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया वो देखें, और जो आने वाली वीडियोज़ हैं उसका ज़रूर बेसब्री से इंतज़ार कीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत कुछ सिखाने वाला हूँ एसक्यूएल से रिलेटेड।